हालो विवर्स आमी इम्रान अम्मेद पराग इन्स्पिरेशन और मोटेबेशनल चैनल पकतेके आपना देश्वाएके शोवर्ष्ट जानाच्छी आजके आमी प्रब्लेम स्वाल्व एबं प्रब्लेम की दिवाबेटा एराइस करे शेवी शोय आपना वीडियो बनाते जाच करते हैं, होथाँ चैजै आमने इनार मैस्मेंट इनार डेवलोपमेंट ठीक ना होले झे भितो अट्टा जोडिनाच्छी स्मास्या धाक तो ज़्यी शेकारे आमनेकुरी इनारसब्लिय शोय आशो ले ए गुला की छ montón्छी नाहातो तो ए गुली कियोब है हैंडल करता है शो ए विशय है कुप भालोबाब है आभी विशय टा तुले धुले धुले ची वीडियोर बांत में अशा करिए अपना देखिलेक चुठा होलो पकित पहबें तो चलोन कहाना बाई लिए वीडियोर्टा शुरू करा चा मानुसेर बिभिन्न धरोनेर कामुना बासुना ठाके जाते मानुस ए बासुना आशुक्त है ए कामुना बासुना जोदी ठाराफ है ता होले जिवन अमुंगल हुए जाए आर कामुना वाशुना कतो पकारे हुए ता आमरा जानी कामुना वाशुना पाच पकारे हुए थाके पन्चो इंद्रियों जाके बले एक सब्द दूई द्रिस्टी तिन स्पर्ष चार्षोना वपाच ख्रान पन्चो इंद्रियों हो अल्ला आमादेर के दिये छेन वई पन्चो इंद्रियों जतो कामुना आचे ता आमरा कुरे थाकी एई पन्चुइन्दिरेर प्रभाब हुए छे समग्रु प्रिथिविते और एई कामोना जे कतो भायं करता आम्रा जानीना एक टी प्राचिन गल्प आछे शेखाने बला हुए छे जे होरिंग नाब नामेर एक तिरुनलता खावार कामोना पसं करे शेकारी शेखेने गिए समगीतेर मध्धो में होरिंके आकर्षन करे एबं होरिंके मेरे फ्यले हाती छीलो इस पर्षकरार कामोना बासुना ताई शेकारी एक मेह हाती के गरते फ्यले तै आर पूरुष हाती इस पर्षकरार लोभे गरते परे आर मोरे जाए किक पदंगेर आलोर पती कामुना शिष्टी हुए तार आगुनेर काछे जाए आर ये जोले पूरे जाए मासेर कामुना छिलो केचो खावार पती आर मास धरा परे शिकारीर हाते एबं मौमासीर छिलो सोगंदीर पती आकर्सन मौमासीर पद्दफुले गिये वसे एबं अंदकार हुए जाए चार दिक थेके कारण सुर्ज रुबे जाच्छीलो पद्दफुल बंद हुए जाच्छीलो आर प्राप्रीर धारार मार किन्तु मौमासी भावलो आर किट्टूर सुगंदी निये नी तार परिखांतेके चोल पुर्षार इछुद देशे देखे ना तो सबसेशे पद्दफुल बंद हुए गालो मौमासी भावलो कुर्ण व्यपान ना शारारात इपद्दफुले भितर आरामे काटिये दिवो शकाल होले पद्दफुल खुले जाबे आमी चोले जाबो ओई समय एक बिरार हाती एबं तार शूर दिये पद्दफुल के मूरी एखे खेलो ओई मौमासी पद्दफुले मद्द दियेत हातीर पेटे जाच्छिलो एबं मुरे गेलो एई पाच प्रानी तदे पास्टा विशेश इंदरियेर कारोने मारा गेलो और एई पास्टा कामुना वाशुना जोदी कि बेरे जाए ताहले एके बले आशुकती ऐए आशुक्ति आमादेर भीत्वर शप्चे भयंक शुत्रू एटा आमादेर धंग्श कोरे दै आपने मुँ में डाल दिया वो भावरा कमल में बंध हाथी के पेट में जा रहा है सोचता है कमल कहीं जा रहा है मैं भी जा रहा हूँ मर गया बिचारा ये पांच प्रानी अपने एक इंद्रियों के विशे की कामना के कारण मारे गए जो मनुश्य पांच्छों इंद्रियों की कामना बनाता है उसकी क्या गती होगी क्या परिणाम होगा और ये पांच प्रकार की कामनाओं को एक शब्द में हमारे शास्त्रों ने कहा काम काम माने कामना हमाish भीतर के संसार की सबसे भयानत पिवारी एवं यदि कोई उस कामना को परास्त कर डाले बस कामना विनाश, दुख विनाश भगवान बुद्ध ने धाई हजार वर्ष पहले का था किन्तु भगवान बुद्ध से धाई हजार वर्ष पहले वेदों ने भगवत गीता ने घोषना कर दी विमुन्चती अदाकामान मानवो मनसिस्थितान तरहेव पुंडरी काक्ष भगवत वाय कल्पते भगवत कहती है विमुन्चती अगर किसी ने कामना को खतम कर दिया वो साभग्यशाली मनुश्य ब्रह्म समुष्णुते ब्रह्म स्वरूप हो गया योन कामयते किंचित ब्रह्म भूयाय कल्पते महभारत भी कह रही है जिसकी कामना चली गई वो भगवान के जैसा हो गया तो ये कामना जो है ये क्यों उत्पन होती विशार करें सब के अंगर एक जैसी का नदो उत्पन नहीं होती किसी को हर समय आईस्क्रीम की ही कामना सताती रहती कोई धन की कामना लेकर भाग रहा है किसी को प्रतिष्ठा की कामना लगी हुई है तो किसी के मन में सिगरेट आकर पिंच करती रहती है ये कामनाएं हमारे अंदर उत्पन होती क्यों है इसकी साइन्स समझी जिस व्यक्ति का मन जिस जगा अटैच होता यानि हमारे मन की आसकती जहां होती है बास पिर उसी वस्तू या व्यक्ति की कामना हमारे भीतर बार बार उत्पन होती है अगर किसी का मन शराब में लग गया तो शराब उसके मस्तिश में मंदराती रहती है हमें पियो हम तुमको चैन से नहीं जीने देंगे इस बात पर जरां गौर करें हम लोगों को लगता है कि वस्तू के आंतरिक गुणों के कारण कामना उत्पन होती किन्तु ऐसा नहीं शराब में कौन सा गुण है खुश्बू है की बद्बू है अरे स्वाबी जी गोर बद्बू है यही प्रशना आप शराबी से पूछे वो कहता है कहां बद्बू है मैं तुम मदिराले के सामने से जाता हूँ थोड़ी सी उसकी सुगंदी आती है तुम्हें जूमने लग जाता हूँ अब बताईए सब को शराब से बद्बू मिल रही है और वो ही बद्बू शराबी को खुश्बू के समान प्रतीत हो रही ऐसा क्यों? क्योंकि शराबी का मन उसमें आसक्त हो गया है आसक्ती में बद्बू भी खुश्बू क्रोद और लोब कीवाबे तोरी होई एक काबोना वाशना माध्ध में तोरी होई जेटा मानुशेर अनेक बरो सुत्रू एजी निस्टा बविज्गानिक भावे एकुन प्रमानतो आसक्ती होलो असांतीर कारण जारफले समस्षा बाज हामेला शिष्टी होई एजन न आसक्ती मारतत भयंकर आमरा चाइले एक काबोना ना रेखे पिथिवी ते बास करते पानी चे मोंटा नोका पानी ते चले किन्तो नोकार भीतर पानी जाये ना आर जोदी नो पानी नोका चले आशे ताहले नोका डूबे जाबे ठीक त्यावनी आमा देर शेवाबे चलते होबे ताहले आमरा एक कामुना वाशोना थेके दूरे थाक्ते बावो जेटा आमा देर आशक्ती थेके अनेक दूरे रागबे तुने इतने सारे सुन्दर बच्चे देखे किसी को उठा के और वातसल्य सुख का अनुभब कर ले मा कहती है पुलीस मैल साब आप नहीं समझेंगे मैं अपने काने कुब्डे लूले लंगडे बच्चे को देखकर हिसो पांगी तो मा को कोई भी बच्चा नहीं चाहिए मात्र सुन्दरता नहीं चाहिए अपना बच्चा चाहिए जिसमें उसके मन का लगाव हो गया तो ही जिसका मन जहां आसत्त हो गया बस उसी की कामना उसके भीतर बार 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 उठती और जहां कामना आई तो आप लोगों को कल बताया था कि कामना की पूर्ती पर लोब आ जाता है और अपूर्ती पर क्रोध आ जाता है तो ये पूरी साइन सब क्लियर हुई क्रोध और लोब क्यों उत्पन होते है उनकी जननी है कामना और कामना का कारण मन की आसकती तो वो आसकती जो है यही खतरडाक है हम संसार में रहे संसार की आसकती न रहे भीतर हम निरलित विचरण करेंगे जैसे नावका पानी में रहती है किन्तु पानी नावका में नहीं रहता यदि पानी रहने लगा तो फिर वो नावकाड दूब जाएगी इसी प्रकार से श्री कृष्णा ने अर्जुन को कहा योगी ना कर्म कुर्वन्ती संगं ट्यक्त्वात्म शुद्धये अर्जुन जो योगी लोग हैं वो संसार में कार्यक करते हैं कि तो कोई आसकती नहीं होते तो आसकती से कामना, कामना से क्रोध और लोग यदि हम आसकती खतम कर देंगे हम निरलिप्त यहां संसार में रहेंगे वो आसकती कैसे जाएगी? ये इस श्रिंखला की अगली कड़ी में हम लोग विचार करेंगे खुब असादर निटे वीडियो उनी हिंदी ते बोले छेन आमी किछो भागला कोरे दिये छी आमी जानी आपनारा हिंदी भुझेन तो समस्षा हवार कथना जोदी कुनो पुष्ण थाके अबस्षे कमेंट बख्से लिखे जानावेन आमी शेटा उत्तुद दिवो एबँ आमाके ताबोश्षे लाइप एबँ आमार चैनल टा सब्सक्राइब कोड़ते भूलवेनना दन्नो बाद